चुनाव आयोग उसकी निष्पक्षता पर लगातार सवाल उठ रहे थे। एक बार याद कीजिए कि जब कैराना में चुनाव था तो चुनाव आयोग ने कहा कि गर्मी के कारण जो है वो ईवीएम मशीन खराब हो गई। दूसरी बार जो है देखा जाता है कि बीजेपी बीजेपी नेता के जो है गाड़ी में ईवीएम पकड़ाता है। उसके अलावा कई बार ऐसे सवाल जो है विपक्ष ने उठा चुके थे कि उनका कहना था कि ईवीएम में जो है कुछ ना कुछ छेड़खानी होता है। चुनाव आयोग के साख पर लगातार जो है सवाल उठ रहा था। याद कीजिए कि बीजेपी के आईटी सेल के अध्यक्ष ने कह दिया था कि चुनाव की डेट जो है, यानी चुनाव इतने तारीख को होने वाला है, चुनाव आयोग के घोषणा से पहले बाद में उसको संशोधन किया जाता है और उस डेट को बदला जाता है। आज सुप्रीम कोर्ट ने एक बड़ा फैसला देते हुए ये तय कर दिया है कि अब चुनाव आयोग के जो मुख्य रहेंगे, यानी कि जो हेड रहेंगे, चुनाव मुख्य आयुक्त रहेंगे, चुनाव आयोग के मुख्य आयुक्त, उनका जो भी एक तरह से उनको जो चुना जाएगा उसमें भारत के जो CJI हैं, यानी कि मुख्य न्यायाधीश, प्रधानमंत्री और नेता विपक्ष, यानी कि विपक्ष की तरफ से भी एक आदमी रहेगा, जज साहब रहेंगे, मुख्य न्यायाधीश साहब रहेंगे, माननीय प्रधानमंत्री रहेंगे, तब जाकर के जो है मुख्य चुनाव आयोग की नियुक्ति होगी। उसके अलावा इससे पहले जो है चुनाव आयोग की जो नियुक्ति है वो मंत्रिमंडल के सलाह पर राष्ट्रपति मोहर लगाते थे। लेकिन अब चुनाव आयोग ने क्या कहा? चुनाव आयोग ने कहा है कि लोकतंत्र में पारदर्शिता, यानी एक तरह से कहा जाए कि ट्रांसपेरेंसी रहनी चाहिए और ट्रांसपेरेंसी रहने के लिए कुछ कदम उठाने जरूरी हैं और इसमें ये एक बड़ा कदम माना जा रहा है, क्योंकि लगातार जो चुनाव हो रहे थे उसमें चुनाव आयोग के साख पर कई सवाल उठ गए और यहाँ तक हुआ कि एक चुनाव आयोग के ही आयुक्त, यानी एक मुख्य आयुक्त हैं, उसके अलावा दो और जो आयुक्त हैं उनमें से एक पर केस भी होता है, छापा भी मारा जाता है। उनकी गलती ये रहती है कि जो प्रधानमंत्री का जो काफिला होता है, हेलीकॉप्टर जो उतारा जाता है, जिसको लेकर के जांच भी बैठा था, उसमें उनके घर पर छापेमारी भी होती है। लेकिन जब ये चंद्रचूड़ जो मुख्य न्यायाधीश है उनका जो फैसला आया है उस पर एक तरह से अब ये सवाल किया जा सकता है या एक तरह से इसको इस रूप में देखा जा सकता है कि कहीं ना कहीं जो है चंद्रचूड़ या जो सुप्रीम कोर्ट है वो जो चुनाव आयोग की जो निष्पक्षता थी या जो ट्रांसपेरेंसी थी उसको बचाने का काम कर रही है। क्योंकि लगातार जो विपक्ष के नेता थे, चाहे वो कांग्रेस रहे या अन्य राज्य में रहे, क्योंकि जो चुनाव आयोग का नजरिया था, जो चुनाव आयोग की कार्यशैली थी, लगातार उस पर सवाल उठ रहा था। ऐसे ही कोई नहीं बोल देता था, ऐसी कोई नहीं बोल देता था चुनाव आयोग के सदस्य या चुनाव आयोग के अधिकार, चुनाव आयोग के अधिकारी कि देखिए चुनाव आयोग का ही कहना था कैराना में उत्तर प्रदेश में कि गर्मी के कारण जो है वो ईवीएम जो है वो खराब हो चुका है। ये सब बयान जो है आते गए, लेकिन आज चुनाव आयोग ने जो फैसला दिया है वो अपने आप में एक बड़ा फैसला है, क्योंकि अब चुनाव आयोग की का जो मुख्य होगा उसकी नियुक्ति जो है वो प्रधानमंत्री, मुख्य न्यायाधीश और नेता प्रतिपक्ष या नेता विपक्ष जो है वो मिल करके करेगा। ये एक बड़ा फैसला है और इससे विपक्षी पार्टियों जो लगातार चुनाव आयोग पर सवाल उठा रही थी, अब जो है एक तरह से चुनाव आयोग जो है अपने स्तर पर इसको लागू करे, क्योंकि अगर इसको लागू नहीं किया जाता है तो धीरे-धीरे जो साख था चुनाव आयोग का वो कम होते जा रहा है। एक तरह से ये बूस्टर डोज है चुनाव आयोग के लिए और भारत के लोकतंत्र के लिए। फिलहाल।